ये है JAMUN ICE CREAM, बहुत टेस्टी बनती है, बहुत इजीली मेथड से ये बन जाएगी, बहुत टेस्टी लगेगी आपको। आइए इसको हम बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हम आधा लीटर के करीब दूध लेंगे। दूध में हमने एक उबाल आने देना है। जब एक उबाल आ जाएगा तब हम आंच जो है फ्लेम्स स्लो कर देंगे और इसको धीमी आंच पर हमने पकने देना है। अब दूध को हम धीमी आंच पर रहने देंगे और अपने जामुन जो है उनका हम पल्प तैयार कर लेंगे। ये देखिए जामुन ले लिए हैं मैंने। आप अपने हिसाब से जितनी क्वांटिटी में चाहते हैं आप जामुन ले सकते हैं, इसकी कोई एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं है। इस तरह जामुन को हम काट लेंगे और बीज अलग कर लेंगे। अब हमने इसका दूध डालकर एक पेस्ट तैयार कर लेना है। थोड़ा सा दूध डाल देंगे ताकि अच्छी तरह से हमारे जामुन जो है पीस जाएं। ये देखिए हमने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। बहुत अच्छा कलर आता है जामुन का इसमें। अब दूध हमारा क्वांटिटी में कम हो गया है, दूध की मात्रा कम हो गई है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। स्वाद के अनुसार आप चीनी डाल लीजिएगा। मैंने आधी कटोरी से भी थोड़ी कम चीनी डाली है इसमें। थोड़ा सा पकाने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हमने जिस कंटेनर में इसको फ्रीज़ करना है उसमें इसको डाल देंगे दूध को। दूध डालने के बाद इसमें हम जामुन की पेस्ट डाल देंगे, मिक्स कर देंगे इसको। और मिक्स करने के बाद हमने इसको फ्रीज़र में रख देना है जब तक कि अच्छी तरह से आइसक्रीम ना बन जाए हमारी। ये देखिए हमारी आइसक्रीम बनकर तैयार है। मैंने रात भर इसको फ्रीज़र में रखा था। देखिए कितनी अच्छी आइसक्रीम बनी है। इसके हम पीस निकाल लेंगे। पूरी तरह परफेक्ट हमारी आइस आइसक्रीम बनी है। बहुत टेस्टी बनती है ये, बच्चों को बड़ों को सबको बहुत पसंद आएगी। इजीली मेथड से बनती है और टेस्टी भी बहुत होती है। Thanks for watching my video. Please like and share my video and subscribe my channel. Thank you.